Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 18-19 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया था? करेक्ट आंसर आपका जयपुर, राजस्थान। जयपुर का जो शहर है राजस्थान, कैपिटल भी है राजस्थान की, यहीं पर ये देश का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र स्थापित किया गया था। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की current affairs की। पहला अपडेट आपके सामने है। हाल ही में भारत के प्रसिद्ध व्यक्ति या हस्ती जो बाबा साहेब पुरंदरे है, इनका निधन हो गया है। ये कौन थे? बाबा साहेब पुरंदरे, यहाँ पर इनको देख रहे हैं आप, ये एक भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार और लेखक रहे हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है। इतना आपको ध्यान रखना है। अगला अपडेट देखिएगा, पीएम मोदी ने किस विवादास्पद विवादास्पद कृषि कानून को रद्द करने की घोषणा की है? तो यहाँ पर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट और बड़ा अपडेट है ये आपके लिए। तो देखिए, यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में जो 2020 में जो तीन कृषि जो से संबंधित जो कानून लागू किए गए थे उनको आखिरकार यहाँ पर वापस से लेना पड़ा है और वो कृषि कानून यहाँ पर आपके सामने है। पहला नाम उसमें आता है किसान उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन सुविधा अधिनियम 2020 वाला। दूसरा नाम आता है इसमें मूल्य आश्वासन और कृषि सेवा पर किसान सशक्तिकरण और संरक्षण समझौता अधिनियम 2020 और तीसरा नाम आता है यहाँ पर आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम 2020। तीनों के तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है कानून थे और यहाँ पर पब्लिक जो है काफ़ी इससे जो है चिड़ी थी और इसके बाद में आखिरकार इनको वापस लेना पड़ा है प्रधानमंत्री द्वारा। ठीक है, आपके तीनों ऑप्शन सही है तो करेक्ट आंसर होगा डी वाला ऑप्शन। ठीक है, थोड़ा विस्तार से ज़रूर बात करेंगे इनके बारे में। पहला जो कानून है, तीनों को वन बाय वन हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पहला जो नाम आता है वो आता है किसान उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सुविधा अधिनियम 2020। ये जो अधिनियम है ये क्या कहता है? ये ये कहता है कि मतलब कि जो अंतर्राज्यीय व्यापार की जो बाधाएं हैं उनको ये दूर करता है। साथ ही कृषि उपज के इलेक्ट्रॉनिक व्यापार के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है और यह सरकार द्वारा नियंत्रित मीडिया के एकाधिकार को तोड़ने का प्रयास करता है और किसानों को सीधे निजी खरीदारों को बेचने की अनुमति देता है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा, सिंपल भाषा में बात करें तो यहाँ देखिएगा जो ये अधिनियम कहता है कि जो धोखाधड़ी से, किसानों के धोखाधड़ी से बचाने के लिए जो उनका जो अनाज है उनको सीधे यहाँ पर मंडी में पहुँचाया जाए और वहाँ पर उनको बेचा जाए। ठीक है, उसके बाद में दूसरा आता है आपका, यहाँ देखिएगा मूल्य आश्वासन और कृषि सेवा पर किसान सशक्तिकरण और संरक्षण समझौता अधिनियम 2020। ये क्या करता है? ये यहाँ पर जो किसान है उनको कंपनियों के साथ एक लिखित अनुबंध करने और करने के लिए, उत्पादन करने के लिए एक कानूनी ढांचा जो है प्रदान करता है। सिंपल भाषा में बात करें तो यहाँ पर देखिएगा, फसल पैदा करने से, फसल कर, बोने से पहले यहाँ पर जो उनकी जो फसल की एक कीमत तय करके किसी कंपनी या फिर किसी व्यक्ति के साथ एक समझौता करना और उसको जो है वो एक लीज पर दे देना उस खेती को, ठीक है, उसके लिए ये बाध्य करता है ये जो अधिनियम है ये, ठीक है। तो ये यहाँ पर ध्यान रखना है। और तीसरा जो आता है वो आता है आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम 2020। इसके अंदर क्या किया गया था, जो आवश्यक वस्तुओं की सूची है इससे दाल, अनाज, खाद्य तेल, तिलहन, प्याज और आलू को हटा दिया गया था। तो ये यहाँ पर इसमें संशोधन किया गया था। तो ये सारे के सारे जो है अब वापस कर ले लिए गए हैं, इनको यहाँ पर अब लागू नहीं किया जाएगा। चलिए अगला अपडेट देखिएगा। यहाँ पर अपना हाल ही खबरों में रहा, खबरों में देखा जाने वाला एक नया स्टेल्थ विमान चेकमेट किस देश द्वारा विकसित किया गया है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा रूस द्वारा। देखिए यहाँ पर रूस ने हाल ही में अपना एक नया जो है स्टेल्थ विमान चेकमेट विकसित किया है। इससे पहले भी रूस ने जो है इस तरीके का एक जो है स्टेल्थ विमान विकसित किया था, तो इतना आप ध्यान रखिएगा। अगला अपडेट है किसके द्वारा नवंबर 2021 को एक डायरेक्ट एंटी सैटेलाइट या फिर आप कह सकते हो डायरेक्ट एसेंट जो डी ए एसेट जो है इस नाम से एक मिसाइल है, इसका सफल परीक्षण किया है। तो करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पर रूस ने किया है। किसने? जो रूस कंट्री है उसने। अगला अपडेट है A D I P E C, A D P एक सम्मेलन जो है ये दो पंद्रह नवंबर से अठारह नवंबर 2021 तक कहाँ आयोजित किया गया है, जिसमें भारत ने हिस्सा लिया है। तो ये किया गया है अबू धाबी के अंदर। कहाँ पर? अबू धाबी के अंदर। नेक्स्ट यहाँ देखिएगा, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान व स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो ये झारखंड में किया गया है। किस राज्य ने? झारखंड में हाल ही में जो बिरसा मुंडा जयंती मनाई गई थी उसी दौरान ये भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान और स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है। अगला अपडेट है, दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क बनाने पर बीआरओ को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का प्रमाण पत्र मिला है। यह सड़क कहाँ बनाई गई है? ये बनाई गई है लद्दाख के अंदर। कहाँ पर? लद्दाख के अंदर। दुनिया की सबसे ऊंची सड़क कहाँ बनाई गई है? भारत में। भारत में कहाँ पर? लद्दाख में। देखिए पूर्वी लद्दाख में जो उमलिंगला दर्रा है वहीं पर लगभग 19,300 फीट की ऊंचाई पर यह सड़क बनाई गई है और इस ऊंचे पहाड़ी दर्रे से होते हुए बीआरओ ने बावन किलोमीटर लंबी ये पक्की सड़क बनाई है। यहाँ पर देखिएगा उर्मिला ला दर्रे की जो सड़क है ये अब पूर्वी लद्दाख के चुमार सेक्टर के महत्वपूर्ण सेक्टरों को आपस में, शहरों को आपस में जोड़ेगी। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है देखिएगा, हाल ही में निम्न में से किसे ट्राइफेड आदि महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर चुना है? तो करेक्ट आंसर होगा एम सी मैरी कॉम। जो भारतीय मुक्केबाज है एम सी मैरी कॉम, इनको हाल ही ट्राइफेड आदि महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर चुन लिया गया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस राज्य में आदर्श गांव सुई का उद्घाटन किया है? आदर्श गांव नाम है सुई, इसका उद्घाटन किया है हाल ही हरियाणा में। हरियाणा के अंदर देखिएगा जो हरियाणा का भिवानी जिला है, हरियाणा का भिवानी जिला है, उसी का ये सुई गांव है। इसी का हाल ही में जो राष्ट्रपति हैं कोविंद जी, इन्होंने दौरा किया और विभिन्न सार्वजनिक सुविधाओं का उद्घाटन किया। और यहाँ पर जो महादेवी परमेश्वरी दास सिंदल चैरिटेबल ट्रस्ट है, इनके द्वारा आदर्श इस गांव को जो है आदर्श गांव के रूप में हरियाणा सरकार की स्वप्रेरित आदर्श ग्राम योजना के तहत इसको विकसित किया जा रहा है। तो इसी का उद्घाटन हाल ही में यहाँ पे जो हमारे कोविंद जी है उनके द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, भारत में हर साल 15 से 21 नवंबर तक किस रूप में मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका राष्ट्रीय नवजात शिशु के रूप में, सॉरी यहाँ पर राष्ट्रीय नवजात शिशु सप्ताह के रूप में इसको मनाया जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, राष्ट्रीय नवजात शिशु सप्ताह 15 से और 21 नवंबर के रोज। अगला अपडेट है, किस बैंक ने सर्वश्रेष्ठ डिजिटल वित्तीय सेवाओं के लिए एसोचैम पुरस्कार 2021 हासिल किया है? ये किया है कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक। किसने? कर्नाटका विकासी विकास ग्रामीण बैंक ने इस बार का ये एसोचैम पुरस्कार हासिल किया है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए लास्ट टाइम का जो 2020 का दिया गया था वो रतन टाटा जी को दिया गया था, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखिएगा, पीएम मोदी ने किस राज्य में आप राशन आपके ग्राम योजना और सिकल सेल मिशन की शुरुआत की है? तो ये की है यहाँ पर मध्य प्रदेश की। हाल ही मध्य प्रदेश की दो योजनाओं की यहाँ पर जो प्रधानमंत्री है इनके द्वारा उद्घाटन किया गया है। पहला नाम आता है राशन आपके ग्राम योजना, जिसके तहत राशन जो है उससे संबंधित ये योजना है। दूसरा नाम आता है यहाँ पर सिकल सेल मिशन, ठीक है। तो दोनों नाम ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश की योजनाएं हैं। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के पहले एयर पॉल्यूशन कंट्रोल टावर का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया आपका नोएडा के अंदर। यूपी का पहला एयर पॉल्यूशन कंट्रोल टावर है ये, जो कि नोएडा शहर में स्थापित किया गया है। और ये किसके द्वारा निर्मित किया गया है? Bharat heavy electronics limited B H E L के द्वारा इसको स्थापित किया गया है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। देखिए अगला अपडेट है यहाँ पर 2021 में जो वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक है, इसमें भारत 44 अंकों के साथ कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत को मिला इस बार इसमें बयासीवां स्थान।
देखिए यहाँ पर भारत जो है चौवालीस अंकों के साथ 2021 के वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में बयासीवें पायदान पर आ चुका है। पिछले साल के मुकाबले इस साल भारत की रैंकिंग में पाँच अंकों की गिरावट आई है, यानी कि 2020 में भारत जो है 45 अंकों के साथ सतहत्तरवें स्थान पर था और अभी इस बार बयासीवें स्थान पर चला गया है, तो गिरावट हुई है पाँच अंकों की। देखिए यहाँ पर जो विश्वरोधी मानक रेटिंग एजेंसी है, यहाँ पर ये रेटिंग है, ठीक है, तो रेटिंग जो संगठन है टी आर ए सी आई, ठीक है, इसी के द्वारा ये सूची जारी की गई थी जिसमें एक सौ चौरानवे देशों को शामिल किया गया। कितने देशों को? एक सौ चौरानवे देशों को शामिल किया गया है, जिसमें अगर बात करते हैं तो इस साल के जो आंकड़े उसके अनुसार उत्तरी कोरिया, तुर्कमेनिस्तान, वेनेजुएला और इरिट्रिया ये सबसे अधिक व्यापक रिश्वत वाले जोखिम देश हैं, जबकि डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन, जो स्वीडन और न्यूजीलैंड ये सबसे कम रिश्वत जोखिम वाले कंट्रीज हैं, यानी कि सबसे कम रिश्वत जो है यहाँ पर इन कंट्रीज में ली जाती है, जो जिसमें टॉप पर है डेनमार्क, ठीक है। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस सेंट्रल स्टेशन पर पहला पॉड होटल शुरू किया है? ये देश का पहला जो है जो पॉड होटल है ये भारतीय रेलवे ने हाल ही मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर स्थापित किया है। पॉड होटल की बात करें तो सिंपल लैंग्वेज में एक तरीके से ये एक जो कैप्सूल नुमा एक जो है डिजाइन में बना हुआ एक जो होटल है उसको निर्मित किया जाता है, इसमें सारी सुविधाएं एक ही स्थान पर उपलब्ध कराई जाती है, ठीक है। तो ये पहला जो है जो भारतीय रेलवे है उसने I R C T C के सहयोग से मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर स्थापित किया है। नेक्स्ट है, उन्नीस नवंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? करेक्ट आंसर का विश्व शौचालय दिवस ही मनाया जाता है उन्नीस नवंबर को। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र के यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड के दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस के कार्यकाल के लिए किस देश को एक बार फिर से चुन लिया गया है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा इंडिया। भारत को एक बार फिर से जो है संयुक्त राष्ट्र के जो यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड है उसके लिए दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार इक्कीस के कार्यकाल पच्चीस के कार्यकाल के लिए एक बार फिर से भारत को नियुक्ति दी गई है। नेक्स्ट है, दुबई में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की बोर्ड बैठक में किसे आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है सौरभ गांगुली को। देखिए अगला अपडेट है, नवंबर दो हज़ार इक्कीस में भारत का पहला मत्स्यिकी बिजनेस इंक्यूबेटर कहाँ स्थापित किया गया है या कहाँ शुरू किया गया है? ये किया गया आपका गुरुग्राम के अंदर। गुरुग्राम हरियाणा के अंदर ये देश का पहला मत्स्यिकी बिजनेस इंक्यूबेटर जो है इसकी शुरुआत की गई है।
नेक्स्ट देखिएगा जो आज की क्विज है, इसका आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन है कि यहाँ पर जो बीते दिनों भारतीय नौसेना और किस देश की रॉयल नौसेना के बीच में एक द्विपक्षीय अभ्यास एक्सरसाइज कोंकण आयोजित की गई थी। जो भी करेक्ट आंसर है लिखना आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की current affairs. I hope आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।